Hello everyone, welcome back my channel. तो फ्रेंड, आज ना मैं आपके साथ जो शेयर करने वाली हूँ वो डबल लेयर जो umbrella sleeves होती है ना डबल लेयर में, जैसा कि आपने थंबनेल में भी देखा है। तो इसके बहुत सारे मतलब मुझे एक दो कमेंट आए थे कि मुझे बताने के लिए, तो मैं यहाँ पे पेपर कटिंग में ही बताऊँगी। आप सेम प्रोसेस आप कपड़े पे करेंगे और ये स्लीव्स बनाने के लिए आपको ये पौन पौन मीटर मतलब आपको ये लग जाएंगे, कपड़े लग जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे जो पेपर लिया है, मैं पेपर पे आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पर जो है ना, ये देखिए मैंने यहाँ पे लिया है तेरह साढ़े तेरह इंच ये जो है पेपर है। तो डबल लेयर है, पहले जो हम बड़ी वाली लेयर उसे काटेंगे। तो यहाँ पर इसकी दोनों दोनों तरफ ना साढ़े तेरह इंच ही है, मतलब thirteen and half thirteen and half ही है। हमें एक एक बराबर पेपर लेना है, इसका लंबाई चौड़ाई दोनों सेम लेनी है। अब मैं यहाँ पर इसे कर रही हूँ डबल फोल्ड करके, एक करके उसके बाद इसे क्रॉस में, मतलब ऐसे मैंने यहाँ पे चार मतलब दो बार मैंने फोल्ड कर दिया है। तो इस तरीके से इसको आपको फोल्ड कर लेना है। आप यहाँ तक तो समझ गए होंगे। और बहुत ही सिंपल है, लेकिन स्लीव्स बहुत प्यारी लगती है और देखने में लगता है कि कितना मुश्किल है बनाना, लेकिन बहुत आसान है। अब यहाँ डबल लेयर करने के बाद इसको यहाँ पे ये जो है ये सवा छः इंच यहाँ पर दोनों तरफ से आ रहे हैं। आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ से सवा छः इंच आ रहे हैं। तो इतना आपको कर लेना है। करने के बाद अब हम यहाँ पे करेंगे इसकी मार्किंग। मार्किंग के लिए मैं यहाँ पे जितना सवा छः इंच है ना, बस ऐसे ही आपको घुमाते चलना है इसको। जैसे हम अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग करते हैं तो कैसे करते हैं, घुमाते रहते हैं, वैसे ही अम्ब्रेला स्लीव्स में भी उसी टाइप से आपको करना है। तो यहाँ पे मैं एक पेन ले रही हूँ और चलिए मार्किंग करते हैं। ध्यान से वीडियो देखिएगा। तो जैसे सवा छः इंच पूरी लेंथ हमने ली, अब वैसे ही आपको घुमाते चलना है और वैसे ही आपको राउंड में शेप देते चलना है। जैसे मैं यहाँ पे शेप दे रही हूँ, मतलब मैं डॉट डालती जा रही हूँ, और वैसे ही आपको राउंड राउंड में इसको ऊपर से पकड़ के एक ही जगह पे रखना है, ऊपर के पोर्शन को नहीं हिलाना है, बस नीचे से आपको इसको हिलाते चलना है। और इसको हम बस उसी पर जैसे सवा छः इंच है वैसे सवा छः इंच पे ही आपको लेते चलना है। और ये एक राउंड शेप आ जाएगी बेल स्लीव्स के लिए, umbrella sleeves इसे कह सकते हैं, लेयर वाली स्लीव्स बोल सकते हैं आप इसे। तो ये डबल लेयर में हम करने वाले हैं, इसलिए लेयर स्लीव्स भी इसे बोल सकते हैं आप। और यहाँ पर इसे ऐसे करके हम पूरे जितने भी हमने मार्किंग किया उसे आपस में मिला देंगे तो ये एक शेप बन जाती है। तो इस तरीके से ये हो गई। तो चलिए अब इसे हम कटिंग कर लेते हैं। और बहुत आसान, देखा ना आपने कि झटपट में ये कैसे हो गई है। बस आपको जो कपड़े लेने हैं ना, कपड़े की लंबाई और चौड़ाई सेम लेनी है। तो और दोनों में अगर आप लेयर बना रहे हैं ना तो कम से कम तीन इंच का फ़र्क होना चाहिए दोनों में। जैसे मैंने ये बड़ा वाला लिया है ना, अब इससे हम छोटे वाले जो लेंगे ना उसको कम से कम आप अढ़ाई से तीन इंच कम लीजिएगा, इससे ज़्यादा नहीं लीजिएगा और कम भी मत लीजिएगा, क्योंकि इतने पे क्या होता है ना कि लेयर दिखती है अच्छे से। अब इसके बाद ये जो है ये दस इंच हमने ली है, तो इसको भी हम बराबर दस इंच ही रखेंगे। ये भी लंबाई और चौड़ाई दस इंच ही इसकी रहेगी। तो ये आपने देखा यहाँ पे दस इंच है। अब इसे भी हम ऐसे, वो थी साढ़े तेरह इंच, मतलब साढ़े तीन इंच की का दोनों में फ़र्क है। तो वैसे ही साढ़े तीन, तीन, अढ़ाई, इससे कम नहीं लीजिएगा और इससे ज़्यादा मत लीजिएगा।
तो चाहे तो आप साढ़े तीन जैसे मैंने लिया है ना, आप चाहे तो सिर्फ तीन इंच की ही गैपिंग रख सकते हैं आप। तो यहाँ पर फिर वैसे ही आपको उस वही प्रोसेस करना है जैसे हमने उसमें किया था, और वैसे ही इसकी मार्किंग। अब ये जो है पाँच इंच है ना, यहाँ पे आ गई, दस इंच चुकी थी ना, तो ऐसे भी हम फोल्ड करें पाँच इंच आएगी, दोनों तरफ पाँच पाँच इंच आएगी। अब बस ऐसे हमको पकड़ना है, ये देख सकते हैं यहाँ पे। और बस आपको वैसे ही जैसे आपने सेम जो आपने पहले वाली लेयर हमने कट की है, बस सेम प्रोसेस आपको करते चलना है इसमें भी। तो वैसे ही यहाँ पे हम कर रहे हैं। और बंद वाली जो साइड है ना, उसको आपको नीचे की तरफ रखनी है और ऊपर की तरफ आपको खुली हुई साइड रखनी है, उसी साइड से आपको इसको घुमाते हुए चलना है। तो यहाँ पर मैं इसे कर रही हूँ, वैसे करके आपको इसको करते चलिए। अगर आप डायरेक्ट कपड़े पे, अगर आप बिगनर्स हो तो डायरेक्ट कपड़े पे मत कट कीजिएगा, पहले पेपर पे कट करके लेयर देख लीजिएगा, उसके बाद आपको कपड़े की साइड भी समझ में आ जाएगी। बाकी जो मार्किंग है, मेज़रमेंट जैसे मैंने बताया है बिल्कुल वैसे लेना है, वैसे ही आपको घुमाते चलना है और इसको करके राउंड शेप दे देना है और इसे भी आपको वैसे ही कट करना है। अब मान लीजिए आप थ्री लेयर में बनाना चाहते हैं ना, तो फिर आप उसको भी अढ़ाई इंच इससे, अब इससे अढ़ाई इंच कम लेकर के आप दूसरी तीसरी लेयर काटेंगे, या फिर आप बड़ी वाली लेयर को ज़्यादा लेंगे तो उसको कम लेंगे। मतलब आपको बस अढ़ाई इंच की फ़र्क रखनी है, आपको स्लीव्स कितनी बड़ी रखनी है, जो कि बनने के बाद वो कहाँ तक आनी चाहिए वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन ऐसे जो मतलब मेन जो मेज़रमेंट ज़्यादातर इसी मेज़रमेंट से बनाया जाता है जो लेयर है, तो ये लेयर यहाँ ले सकते हैं। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसा कितना ज़्यादा बड़ा आप स्लीव्स बनाना चाहते हैं, तो लेयर कपड़े की विड्थ आप बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पर हमको करना, हमें करना है आर्म होल की कटिंग। तो पहले हम बीच सेंटर में मार्क कर लेंगे जैसे मैंने किया है। आप जब अगर कपड़े पे करेंगे तो चौक से, अगर मैं यहाँ कपड़े पे करती तो चौक से डाल देती। सेंटर में आपको मार्किंग कर लेनी है दोनों की। अब दोनों को बराबर मिला लेना है और यहाँ पे मैं एक पिन लगा दूँगी जिससे कि ये सेट हो जाएंगी। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो मैं पहले यहाँ पर ये आपको पहले दिखाती हूँ कि अब मेजरमेंट हम किस टाइप से करेंगे। तो जैसे हम इसमें इस तरीके के क्रॉप टॉप में लगाना है, ब्लाउज़ में लगाना है, तो हम इसके आर्म होल को काउंट कर लेंगे पहले। तो यहाँ पे मैं मेजरिंग टेप से पहले इसके एक ही, ऐसा नहीं घुमा के नहीं करना है, जैसे देखिए मैं आपको बताती हूँ करके। हाँ, तो ऐसे पकड़ के ऊपर से दबाना है और ऐसे घुमा करके देखना है। तो यहाँ पर आप देखिए ये, ये जो है ये सात इंच आ रही है, मैं दिखाती हूँ आपको। देखिए सेवन इंच है। तो अब हम यहाँ पर ये सेवन इंच आ गई है, तो अब दोनों तरफ वही है, सेम है, तो सेवन इंच है। अब हम इसको फिर से करके एक बार दिखा देती हूँ आपको। और ऐसे ही आपको दबा करके करना है, इस तरीके से आपको इसकी मार्क मेजर लेना है, मेजरमेंट करना है। और ये हो गई। अब इसको आपको टेप को मोड़ लीजिए, मोड़ करके देखिए कहाँ पे आती है। तो ये साढ़े तीन के करीब में आएगी ये, क्योंकि सात इंच है तो साढ़े तीन होगी इसकी, थ्री एंड हाफ। अब आपको यहाँ से जो सेंटर में हमने मार्किंग की है वहाँ से रख करके साढ़े तीन इंच पर हम यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे।
अब यहाँ पे मेजरमेंट सही ढंग से समझिएगा आप। तो इसे हमने मार्क कर लिया यहाँ पे, ये हो गया है। अब इसे हम मार्क करके छोड़ देते हैं। अब फिर से हम टेप लेंगे, यहाँ पे मैं पिन से पहले सेट कर देती हूँ, क्योंकि आप जब कपड़े लेंगे तो आप तो पहले कपड़े को सेट कीजिएगा। ये पेपर था इसलिए मैंने इसे बाद में भी किया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप कपड़े पर जब करेंगे ना तो पहले पिन से पूरी सेट दोनों लेयर को सेट कर लेंगे। उसके बाद अब बीच में जो साढ़े तीन है ना, फिर हम उसका हाफ करेंगे, साढ़े तीन का हाफ करेंगे। तो यहाँ पे मैं फिर साढ़े तीन का हाफ कर रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने कर दिया साढ़े तीन का हाफ। अब ये आया साढ़े डेढ़ इंच से थोड़ा सा एक्स्ट्रा आया, क्योंकि साढ़े तीन है तो पौने दो इंच हुआ। अब हम पौने दो इंच पे यहाँ पे हमने बीच में मार्क कर दिया है। अब इसी को हम बीच वाले सेंटर से ही फिर पौने दो इंच पर हम यहाँ मार्क कर लेंगे और इसकी लाइन सीधी लाइन एक खींच लेंगे। आप ध्यान से देखिएगा, समझ में नहीं आया तो वापस से वीडियो देखिए, समझ में आ जाएगी। अब जो ये जो है ना, बस सवा दो इंच पर ऐसे ऐसे करके हमको राउंड शेप में हमें इसे करते जाना है। इस चीज़ को आपने देख लिया, बीच सेंटर में हमने सवा दो इंच पर किया और उसके बाद उसी सवा दो इंच को हम राउंड में घुमाते जाएंगे। जहाँ से हमने साढ़े तीन इंच की मार्किंग की थी वहाँ से लेकर के और बीच सेंटर में हम उस मार्किंग को ख़त्म कर देंगे। तो ये देखिए, ये हो गई है। अब इसे हम शेप दे देंगे और कट कर देंगे। और एक बात और बता दूँ कि ये स्लीव्स में arm hole, front arm hole और बैक आर्म होल की कोई कटिंग नहीं होती है। तो और ये हो गई है यहाँ पर, इसे आपको मार्किंग अभी आपको कट कर सकते हैं यहाँ पे। ये आप यहाँ पे कट करने के बाद ये आपके आर्म होल की जो कटिंग है वो हो गई है। तो इसे मैं पहले राउंड में शेप में कट कर देती हूँ। और फ्रेंड, अब अगर वीडियो मेरी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर से क्लिक कर दीजिएगा आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पे हो गई है इसकी कटिंग। चलिए मैं आपको लेयर खोल करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, दोनों लेयर बहुत अच्छे से कट गई है और इसके बीच की जो डिफरेंस है वो भी काफ़ी अच्छा है। और ये राउंड शेप में है, तो अब इसे आपको स्लीव्स में अटैच करनी है। यहाँ से ऐसे इसको पहले एक सिलाई आपको दे देनी है दोनों लेयर को पकड़ के, और उसके बाद आप उसको स्लीव्स में जाके अटैच करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो आप कमेंट करेंगे तो मैं कपड़े पे करके और स्लीव्स में अटैच करके भी आपको दिखाऊंगी कि कैसे अटैच होता है। बहुत ही ईजी है, कटिंग भी इजी है और इसकी स्टिचिंग भी बहुत ईजी है। तो इस तरीके से करके आप ये लेयर से रेडी कर सकते हैं। तो देखिए, ये तो बन करके हो गई है रेडी। तो इस तरह से आपकी स्लीव्स तैयार होगी। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर से क्लिक कर दीजिए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। और ढेर सारा कमेंट कीजिए आपको ये वीडियो कैसी लगी, ताकि मैं इसके नेक्स्ट पार्ट लेकर के आऊँगी।